फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे प्याज का मसालेदार चटपटा lachha paratha. बच्चों का टिफ़िन हो या लंच हो, सबको बहुत ही पसंद आता है। बहुत ही जल्दी इसको चट कर जाता है और बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैंने यहाँ पे पैन को गरम कर लिया है और पहले छोटे से पैन में ये चार पीस बटर के डाल रही हूँ। बटर को मेल्ट होने देंगे और इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। मसालों में मैं यहाँ पे ले रही हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी सौंफ है कुटी हुई, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च है, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाला चाट मसाला और आधी चम्मच डाली है मैंने नमक की और बारीक कटे हुए प्याज डाल देते हैं। इन सबको मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा भून लेंगे। तो इस तरह से हमारा मसाला तैयार हो गया है। साथ में धनिया पत्ती भी इसमें ऐड कर देते हैं। मसाले को हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, एक साइड रखेंगे। आटा मैंने पहले से ही लगा के रखा था। नॉर्मल जो हम रोटी बनाते हैं डेली यूज़ में, वो ही चपाती का आटा मैंने यहाँ पे लगाया है। एक एक लोया लेके हम बेल लेंगे गोलाई में बिल्कुल। और अब इसके ऊपर हमारा जो मसाला है उसको इक्वली स्प्रेड कर देंगे। और अब धीरे धीरे इसको हम कट करके लच्छे पराठे की शेप देंगे। इस तरह से आप धीरे धीरे इसको रोल कर लें गोलाई के अंदर और ऊपर से नीचे तक इसको हल्के हाथ से प्रेस कर देंगे। दोनों साइड थोड़ा सा आटा लगाएँगे और हल्के हाथ से इसको बेलन की सहायता से गोल गोल बेल लेंगे। फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम मैंने ऑन कर दी थी और तवा हमारा गर्म हो चुका है। तो पराठे को हम सेक लेते हैं। घी के अंदर सेक रही हूँ, आप चाहे तो तेल में भी सेक सकते हैं, लेकिन घी में थोड़े से ज़्यादा टेस्टी लगता है और ख़ास तौर से मैं मक्खन के साथ सेकती हूँ तो बहुत ही अच्छा लगता है paratha. तो इस तरह से हम गैस को मीडियम फ्लेम पे रखते हुए पराठे को दोनों साइड से सेक लेंगे। धीरे धीरे सेकेंगे तो बहुत ही अच्छी सिकाई होगी और उसका टेस्ट भी बहुत ही मस्त आता है। इस तरह से हमारा paratha सेक के तैयार हो गया और बाकी के पराठे भी इसी तरह से सेक लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मसालेदार चटपटा ये paratha बनता है। यकीन मानिए खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा आपको भी और बच्चों को भी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी अच्छी लेयर्स आई हैं। इसको ऐसे ही मत खाइएगा, धनिया की चटनी, दही या सॉस किसी के साथ में भी खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा।